Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, हम लोग नेचुरल हैजार्ड्स जो Contemporary Issues हमारी Geography of India का पार्ट था उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद हमारी नेक्स्ट जो हमारी टॉपिक है वो हमारी है issues related relating to environmental pollution. जो environmental pollution है उससे कौन-कौन से इशू रिलेट करता है उसको इस टॉपिक के अंतर्गत स्टडी करना है। तो वैसे दोस्तों बहुत सारे इशूज इससे रिलेट करते हैं, जैसे कि आप देखोगे तो यहाँ पे एटमॉस्फेरिक भी इशूज हैं पॉल्यूशन से लेकर, जैसे कि ओजोन लेयर डिप्लीशन हो गया, यहाँ पे क्लाइमेट चेंज हो गया, ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन हो गया, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे तो एयर पॉल्यूशन हो गया। तो बहुत सारे यहाँ पे आ, हमारी एटमॉस्फेरिक से रिलेटेड इशूज है। वैसे ही आपको वाटर से या हाइड्रो से रिलेटेड बहुत सारे एटमॉस्फेरिक इशूज हमारी होती है। फिर इसके अलावा आप देखोगे तो सॉइल से रिलेटेड हमारी अलग ही एटमॉस्फेरिक इशूज़ हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एक बड़ी टॉपिक है हमारे issues related to environmental pollution. तो इन सबको अलग-अलग हम लोग वीडियो में डिस्कस करेंगे ही, लेकिन आज के इस वीडियो हम लोग बेसिक जो कॉन्सेप्ट है environmental pollution से रिलेटेड उसको हम लोग आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे इन्वायरमेंट होती क्या है, इन्वायरमेंट को आप कैसे डिफाइन करोगे। तो इन्वायरमेंट का सिंपल मतलब है दोस्तों नेचर, प्रकृति। प्रकृति ही हमारी इन्वायरमेंट है, क्योंकि आप देखोगे ह्यूमन पॉपुलेशन के सराउंडिंग कुछ भी आप देख रहे हो, जो भी चीज़ें देख रहे हो, चाहे वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है चाहे नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे वाटर हो गया, एयर हो गया, सॉइल हो गया, फॉरेस्ट हो गया, ये सारी चीज़ें आप देखोगे जो सराउंडिंग में है ये सब कुछ इन्वायरमेंट का पार्ट है। और ह्यूमन यहाँ पे एक सिंगल एक एलिमेंट है, यानी अदर एलिमेंट भी है, लेकिन ह्यूमन एक इसका एक एलिमेंट ही है, इसको बोलते हैं इन्वायरमेंट। तो इन्वायरमेंट क्या होती है? इन्वायरमेंट जो भी हमारी सराउंडिंग्स में है, चाहे लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहे नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म, सब कुछ हमारा एक इन्वायरमेंट का पार्ट है। अब जो हमारी सराउंडिंग्स है, जो इन्वायरमेंट है, नेचर है, उसकी फंक्शन की बात करोगे तो फंक्शन हमारी चार मेजर कैटेगरी है ह्यूमन के यूटिलिटी के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। यहाँ पे ह्यूमन को सेंट्रल मान के हम इन्वायरमेंट को डिफाइन भी कर रहे हैं और इन्वायरमेंट की जो फंक्शन है उसको भी हम समझ रहे हैं। तो चार मेजर फंक्शन है इन्वायरमेंट का। यहाँ पे है सबसे पहला जो फंक्शन है कि जो रिसोर्स प्रोवाइड करता है, रिसोर्स चाहे रिन्यूएबल हो यानी कि फॉरेस्ट हो, या नॉन रिन्यूएबल हो, वाटर है, एयर है, जो भी है, या यहाँ पे जो अदर रिसोर्सेज हैं, ये सारी चीज़ें हमें इन्वायरमेंट से मिलती है। तो पहला फंक्शन क्या है, रिसोर्स को सप्लाई करना स्पेसिफिक ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए। फिर दूसरा यहाँ पे फंक्शन है इन्वायरमेंट का, एसिमिलेट द वेस्ट. जो ह्यूमन पॉपुलेशन या अदर जो ऑर्गेनिज्म है वेस्ट को जनरेट करते हैं, उस वेस्ट को यहाँ पे डिग्रेड करना, एसिमिलेट करना दूसरी हमारी फंक्शन है इन्वायरमेंट का। तीसरी जो फंक्शन है दोस्तों यहाँ पे कि जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी को यहाँ पे रखना या जो ऑर्गेनिज्म है उसको सस्टेनेबिलिटी को मेंटेन करना। अब देखो बायोडाइवर्सिटी को लॉस होंगी तो हम लोग देखे थे एपिडेमिक हमारी आती है या अदर डिसीजेज आती हैं, और यहाँ पे जो फूड चैन है, फूड वेब है, एनर्जी जो फ्लो है वो भी हमारी सस्टेन सस्टेनेबल नहीं होता है। तो इसके लिए भी यहाँ पे जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी लॉस को बनाए रखना तीसरी फंक्शन है इन्वायरमेंट का। चौथा यहाँ पे फंक्शन है कि जो एस्थेटिक जो सर्विस है, जैसे सीनरी ब्यूटी हो गया, ये सब चीज़ें यहाँ पे लैंडस्केप, ब्यूटीफुल लैंडस्केप ये प्रोवाइड करती है हमारी इन्वायरमेंट। तो चार मेजर फंक्शन हो गया यहाँ पे। लेकिन जो हमारी आज की जो टॉपिक है issues related to environment pollution, वो जो टॉपिक है आप देख सकते हो कि ये दूसरा जो मेन फंक्शन है उससे ये रिलेट करता है। दूसरा कौन सा फंक्शन, ये हमारी नॉन रिन्यूएबल जो हमारी रिसोर्सेज, सॉरी, जो वेस्ट को एसिमुलेट करने की जो पावर है उससे ये रिलेट करता है। क्योंकि जो हमारी इन्वायरमेंट है उसके पास अनलिमिटेड हमारी कैपेसिटी नहीं है कि वो जो वेस्ट हम जनरेट कर रहे हैं उसको एब्जॉर्ब कर पाए। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना कि नेचर जो होती है, इन्वायरमेंट होती है, उसकी एक लिमिटेड कैपेसिटी होती है, लिमिटेड उसके पास पावर होती है जो हमारी वेस्ट जो जनरेट करते हैं, चाहे हम डिग्रेडेबल वेस्ट जनरेट करें या non degradable degradable waste generate करें, उसको एसिमुलेट करने के लिए लिमिटेड पावर होती है और उस कैपेसिटी से ऊपर हम वेस्ट जनरेट करते हैं तो हमारे क्या होंगे, वहाँ पे पॉल्यूशन वहाँ पे होने लगेंगे, पॉल्यूशन अलग-अलग वे में होने लगेंगे, जो बाद में इन्वायरमेंट में इतने ज़्यादा पॉल्यूशन हो जाएंगे उसको रिमूव करना बहुत ही हार्ड हो जाएगा और बाद में रिमूव करना डिफ़िकल्ट हो जाएगा और बाद में वही जो पॉल्यूशन होंगे वो इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा नुकसान पैदा करेंगे और बहुत सारे इशूज वहाँ पे आ, आ, उभरने लगेंगे। जैसे कि एटमॉस्फेरिक इशू में हमें देखे थे ओजोन लेयर का डिप्लीशन, हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में, और एयर पोल्यूशन, ये सारी चीज़ें हमारी आने लगेंगी हमारी जब हमारी पोल्यूशन ज़्यादा हो जाएंगी। तो दूसरा यहाँ जो फंक्शन है दोस्तों उसी से हम लोग रिलेट, रिलेट कर रहे हैं। तो उसमें आप देखोगे तो यहाँ पे environmental pollution अब आप कैसे डिफाइन करोगे? तो environmental pollution का मतलब है undesirable undesirable change in our surrounding, यानी पॉपुलेशन में अनडिजायरेबल चेंज होती है जो हमारी हार्मफुल होती है ह्यूमन के लिए भी, एनिमल के लिए भी है और प्लांट के लिए भी। ऐसे अनडिजायरेबल जो चेंजेज होती हैं उसको बोलते हैं environmental pollution. और जो अनडिजायरेबल चेंजेज लाती हैं, जो सब्सटेंस अनडिजायरेबल चेंज लाती है, उसको बोलते हैं पॉल्यूटेंट। तो पॉल्यूटेंट क्या होती है? जो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करती है उसको बोलते हैं पॉल्यूटेंट। अब यहाँ पे आप देखोगे तो वाटर पोल्यूशन में यदि वाटर की जो भी हमारी आ, पूरी आप बोल सकते हो कि जो कंपोजिशन है उसमें यदि पॉइंट वन परसेंट भी पॉल्यूटेंट यदि ऐड हो गया प्योर वाटर में, तो क्लीन वाटर में, वो हमारी वाटर पॉल्यूट हो जाएगी और ह्यूमन की यूज के लिए अनफिट हो जाती है। तो इवन स्मॉलर जो प्रोपोर्शन होती है पॉल्यूटेंट का, चाहे वाटर में हो, चाहे एयर में हो, चाहे सॉइल में हो, वो हमारी नुकसानदायक होती है इन्वायरमेंट के लिए। जैसे कि आप एयर पोल्यूशन की बात करो तो एयर में स्मॉलर भी हमारे पॉल्यूटेंट होंगे तो ह्यूमन की हेल्थ हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होंगे। क्यों? क्योंकि आप देखोगे जो एयर होती है ये ह्यूमन 12 से 15 टाइम्स ज़्यादा लेता है फूड से। तो हम सांस जो लेते हैं वो बहुत ज़्यादा लेते हैं एज कंपेयर टू फूड। अब ज़रा से भी यहाँ पे पोल्यूशन होंगी एयर में तो उतनी ज़्यादा हम कंज्यूम करेंगे पोल्यूशन को अपने ह्यूमन बॉडी में, जो ह्यूमन बॉडी बाद में क्या करेगी उसके लिए उतनी कैपेसिटी नहीं होगी उसको क्लीन करने के लिए, और बाद में ह्यूमन के हेल्थ में बहुत ज़्यादा यहाँ पे गलत इफेक्ट पड़ेगा। तो इवन स्मॉलर जो प्रोपोर्शन होती है, पोल्यूटेंट का प्रोपोर्शन होती है इन्वायरमेंट में, वो हमारी हार्मफुल होती है। दोस्तों पॉल्यूटेंट की बात करें तो दो टाइप की पॉल्यूटेंट होती है हमारी, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। देखो बायोडिग्रेडेबल का मतलब है ऐसे पॉल्यूटेंट जो इन्वायरमेंट बहुत ही ईजिली उसको डिग्रेड कर देती है, अपने में एसिमुलेट कर लेती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगते हैं इन्वायरमेंट को, नेचर को, उसको बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल। जैसे मान लो वेजिटेबल वेस्ट आप जनरेट करते हो, उसको डिग्रेड होने में दो तीन दिन लगेंगे सड़ने में, तो ये हमारी बायोडिग्रेडेबल हमारी है। नॉन बायोडिग्रेडेबल ऐसे वेस्ट, ऐसे पोल्यूटेंट जो इन्वायरमेंट उसको डिग्रेड करने में डिकेड्स लग जाते हैं, दसों साल या सैकड़ों साल भी लग सकते हैं, ऐसी जो पोल्यूटेंट होती है उसको बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल। जैसे यहाँ पे प्लास्टिक आप देख सकते हो या हार्ड मेटल हो गए, ठीक है, ये या डीडीटी हो गए, डीडीटी भी हमारी परसिस्टेंट पोल्यूटेंट में आती है। ये भी हमारे जो पोल्यूटेंट है उसको डिग्रेड होने में सैकड़ों साल लग जाते हैं या दसों साल लग जाते हैं, इसको बोलते हैं नॉन डिग्रेडेबल। और ये जो नॉन बायोडिग्रेडेबल जो पोल्यूटेंट है उसको एनवायरनमेंट से रिमूव करना बहुत ही टफ होता है और बहुत ही ईजिली रिमूव नहीं होते हैं और बहुत सालों से रहते हैं, इसलिए वहाँ पे एनवायरनमेंट में हार्म पहुँचाते हैं और बहुत सारे इश्यूज क्रिएट करते हैं।
तो इन इशूज़ को दोस्तों हम लोग यहाँ पे आ, हम लोग तीन मेजर कैटेगरी में डिस्कस करने वाले हैं। एटमॉस्फेरिक जो पोल्यूशन होती है, एटमॉस्फेरिक जो इशूज होते हैं, वाटर पोल्यूशन से रिलेटेड वाटर जो इशूज होते हैं, सॉइल पोल्यूशन से रिलेटेड जो इशूज होते हैं, इसको तीन मेजर पार्ट में हम लोग अलग अलग वीडियो में करके डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो दोस्तों जो वाटर होती है किसी सॉरी जो पॉल्यूटेंट होती है किसी पर्टिकुलर एरिया में तो ओरिजिन होती है, लेकिन अदर एरिया में ये जाके फैल जाती है और फैलाने का काम यहाँ पे एयर काम करता है, वाटर काम करता है, ह्यूमन की एक्टिविटीज़ भी काम करती है जो दूसरे एरिया में पोल्यूशन को फैलाती है। जैसे मान लो यहाँ पे एयर जो हमारी पोल्यूशन है वो किसी चिमनी से निकल के आती है, लेकिन उसी जगह पे नहीं रहती है, किसी दूसरी जगह पे भी आपको वहाँ पे जो एयर पोल्यूशन है यहाँ पे जो चिमनी से निकल के पोल्यूटेंट गई है दूसरी जगह पे जाके एटमॉस्फेयर को गंदा करती है। तो ऐसा नहीं है कि जहाँ पे सोर्स है वहीं पे आपको पोल्यूशन देखने को मिलेगा। पोल्यूशन बहुत ज़्यादा स्पीड होती है वो वाटर के द्वारा, एयर के द्वारा, ह्यूमन की एक्टिविटीज़ के द्वारा। तो तीन मेजर कैटेगरी में दोस्तों हम लोग जो इन्वायरमेंटल इशूज़ है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। हम लोग एक एक अलग अलग वीडियो से। जो फर्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे एटमॉस्फेरिक जो हमारी इशूज है पोल्यूशन से रिलेटेड और वाटर, फिर हमारी सॉइल। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आई होप जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको यहाँ पे कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.